Hello guys, welcome to my channel. तो मैं कुछ दिनों के लिए अभी केरल गई हुई थी। तो मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पीछे मैं आपको ले जा रही हूँ। वहाँ पे कॉफ़ी का झाड़ जो हमने बहुत कुछ साल पहले लगाया था, शायद दो साल पहले। तो ये झाड़ अभी काफ़ी बड़ा हो चुका है। तो आइए देखते हैं, इसमें काफ़ी फूल लगे हुए थे। तो सुबह सुबह मैं उठ के देखी तो इसमें काफ़ी फूल लगे हुए थे और काफ़ी बीन्स के बीन्स भी, कॉफ़ी बीन्स भी हमारे सामने पड़े हुए थे, क्योंकि चिड़िया और ये जो गिलहरियाँ हैं ये सब उसे तोड़ के खा जाती हैं। तो ये देखिए इसके इसका फूल देखिएगा, इसके पत्ते काफ़ी बड़े होते हैं। और हमने पिछले साल यहाँ पे काफ़ी कुछ लगाया था, खैर अभी तो कुछ है ही नहीं। यहाँ पे मैंने एक अंगूर का झाड़ भी लगाया था हमने ख़रीद के नर्सरी से, वो भी नहीं दिख रहा है, शायद सूख गया होगा गाइस, क्योंकि इस बार बारिश बहुत कम थी। वैसे ही कॉफ़ी को ग्रो होने के लिए काफ़ी बारिश और धूप जो लगता है, तो यहाँ पे बारिश और केरल में बारिश काफ़ी होती है, तो इस क्लाइमेट की वजह से ये सब यहाँ ज़्यादा ग्रो करते हैं। और ये देखिए, ये कॉफ़ी भी लगाया गाइस, ये देखिए थोड़ा सूख चुका है ये, ये हम बोल सकते हैं सूखा हुआ कॉफ़ी है। तो ये गाइस ये देखिए, ये है कॉफ़ी, कॉफ़ी बीन्स है ये। तो इसको अगर हम रोस्ट करके पाउडर करें तो गाइस ये प्योर कॉफ़ी है, ये ये एक्चुअल में this is coffee. पर ये सूख चुका है गाइस और काफ़ी छोटे हैं साइज़ में, क्योंकि ये नॉर्मल टाइप के नेचुरल कॉफ़ी के झाड़ है। एक और आता है गाइस, वो हाइब्रिड में रहता है, तो उसके जो कॉफ़ी बीन्स होते हैं वो काफ़ी मोटे होते हैं। खैर इसको भी अगर टेक केयर किया जाए और ध्यान रखा जाए तो इसमें भी अच्छे काफ़ी ग्रोथ आएगा गाइस, और अच्छे बीन्स भी मोटे होंगे। तो ये साइज़ तो काफ़ी बड़ा हो गया इस झाड़ का। ये देखते हैं, ये देखिए ये हरा वाला है और ये है, ये अभी बेबी बीन्स है। और ये देखिए ये है अभी रेड होने वाला है गाइस, ये पूरी तरह से रेड हो जाता है तभी ये चिड़िया को बहुत आकर्षित होता है और ये उस वो चिड़िया गिलहरी जो होते हैं वो सब उसे खा जाते हैं गाइस। तो ये है ग्रीन कलर का कॉफ़ी, अभी इसको टाइम है थोड़ा, और ये पक ही चुका है गाइस, ये तोड़ने के करार पे है, थोड़ा और रेड होने के बाद। तो देखिए गाइस ये है कॉफ़ी का झाड़। गाइस इसका फूल का स्मेल भी है जो लाइट जैस्मिन के स्मेल जैसा रहता है। तो that's it guys, subscribe please.